बहुत बड़ा बड़ा ढिंढोरा पीट रहे थे, बड़ी माँ बड़ी माँ बड़ी माँ। तो बड़ी माँ को क्यों उन्होंने भूल गया, बड़ी माँ को क्यों नहीं बुलाया गया? यही chirag paswan जी ना, बड़ी माँ जब बीमार पड़ती है तो झोला छाप जो डॉक्टर होते हैं गांव के, वहाँ फुसरी या कुछ भी ज़्यादा बीमार पड़ते हैं तो इलाज करवाते हैं झोला छाप डॉक्टर से। और यही चिराग जी का यदि छोटा सा घाव हो जाता है तो ये लंदन भाग जाते हैं इलाज कराने। कितना प्यार है, ये नाटक करते हैं। ये बहुत बड़े डरमबाज हैं। ये रुमाल में पिपरामेंट लगा लगा के रोते हैं अपने परिवारों के बीच। ये झूठ मूठ हमारे यहाँ के घरेलू आंसू बहाते हैं। जिस दिन इनका घर टूटा था, तो इनके परिजन, जिस दिन इनकी पार्टी टूटी थी, उस दिन हमारे यहाँ भोकार पर पर के 10 बार पैर छू रहा था, दीदी बहन दीदी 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 कह रहा था। जिस दिन स्वर्गीय Ramvilas Paswan हार गए थे हाजीपुर से चुनाव, तो आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी ने उन्हें राज्यसभा भेजने का काम किया। क्या आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के पास आदमी की कमी थी? हमारे पिता का यदि अपमान कोई पार्टी या किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा कोई करता तो sadhu paswan लंगोटा पहन कर फरियाद लेता, लेकिन chirag paswan हाथ में चूड़ी पहन लो कि अपने पिता का अपमान का बदला आपने नहीं लिया।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं आपके साथ रूपम। देखिए, कल जिस तरह से माहौल गर्म था, राजनीतिक माहौल बिहार का, नित्यानंद राय पहुंचे chirag paswan से मिलने और उसके बाद chirag paswan ने मीडिया से रूबरू हुआ और उसके बाद वो कह रहे हैं, सीटों के बारे में कह रहे हैं कि भाई हमारी बातें चल रही है। हालांकि अभी पूरे तरीके से नहीं ये कहा गया है कितने सीटों पर क्या कुछ हुआ है, लेकिन बहुत जल्द ही मीडिया के साथ फिर से वो रूबरू होंगे और उसके बाद वो बताएंगे कहाँ से कौन सी सीटें पर लड़ी जाएगी। लेकिन एक सवाल खड़ा होता है, अभी अभी chirag paswan पहुंचे थे हाजीपुर में और हाजीपुर में वहां पर Ramvilas Paswan की एक बड़ी सी मूर्ति लगी हुई थी और उसके नीचे उनके पूरा परिवार वहां पर पहुंचा हुआ था, पूरा परिवार। और वहां पर बैठकर वो जो तस्वीर जो सामने आई थी उसमें chirag paswan ने कहा था कि भाई यही तस्वीर मैं शुरू से ही देखना चाहता था कि वहां पर मेरी पूरी फैमिली एक साथ जुड़े। चलिए, हमारे साथ अभी जुड़े हुए chirag paswan के जीजा जी जो कि आरजेडी में हैं और आरजेडी में sadhu paswan जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। sadhu paswan जी, जो वो एक सपना उनका, chirag paswan कह रहे हैं कि भाई यही दृश्य मैं देखना चाहता था कि पूरी फैमिली एक साथ जुड़े। आप उस तस्वीर में कहाँ थे? दूर दूर तक नहीं दिखे।
देखिए, जो जिस तरह स्वर्गीय Ramvilas Paswan जी का 77वां स्थापना दिवस हाजीपुर में जो मनाया गया जन्मदिन चिराग जी के द्वारा, और ढिंढोरा पीटा गया कि हमारे पूरे परिवार एक साथ हैं।
जन्मदिन,
चिराग जी बतावे ना, उनकी बड़ी माँ जो फोटो शूट करते हैं कि बड़ी माँ को मैं बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, अब बड़ी माँ मुझे प्यार करती है, तब बड़ी माँ को chirag paswan कैसे भूल गए? बहुत बड़ा बड़ा ढिंढोरा पीट रहे थे, बड़ी माँ बड़ी माँ बड़ी माँ, तो बड़ी माँ को क्यों उन्होंने भूल गया? बड़ी माँ को क्यों नहीं बुलाया गया? chirag paswan घड़ियाली आंसू बहाते हैं और ये chirag paswan कितना अपने सतेली माँ को प्यार करते हैं, ये खगड़िया ही नहीं बल्कि पूरे बिहार के लोग जानते हैं। यही chirag paswan जी ना, बड़ी माँ जब बीमार पड़ती है तो झोला छाप जो डॉक्टर होते हैं गांव के, वहाँ फुसरी या कुछ भी ज़्यादा बीमार पड़ते हैं तो इलाज करवाते हैं झोला छाप डॉक्टर से। और यही चिराग जी का यदि छोटा सा घाव हो जाता है तो ये लंदन भाग जाते हैं इलाज कराने। कितना प्यार है, ये नाटक करते हैं। ये बहुत बड़े डरमबाज हैं, ये रुमाल में पिपरामेंट लगा लगा के रोते हैं अपने परिवारों के बीच।
वहाँ पर भी माहौल कुछ इसी तरह का था हाजीपुर में।
हाजीपुर में बाबा जो मूर्ति लगाए हैं स्वर्गीय Ramvilas Paswan जी का, वो मूर्ति जो लगा है, वो मूर्ति लगा सरकारी जमीन पर लगा है। चिराग जी यहाँ भी बेइज्जती करवाएंगे अपने पिता का। जिस तरह दिल्ली में स्वर्गीय Ramvilas Paswan का जो मूर्ति लगाया गया, मैं तो चिराग जी से मैं पूछना चाहता हूं कि chirag paswan जी आप बताएं, बिहार ही नहीं बल्कि देश की जनता को, स्वर्गीय Ramvilas Paswan जी एक बहुत बड़े दलित के चेहरा थे। 12 जनपद सरकारी बंगला था, सरकारी बंगला में बिना सरकार के आदेश से आपने स्वर्गीय Ramvilas Paswan का मूर्ति किसने लगा, किसके आदेश पर लगाए? पहला सवाल। और जब मूर्ति जब केंद्र सरकार बीजेपी की सरकार तोड़ दी तो ये क्या हल्ला कर रहे थे, भोकार पर पर के रो रहे थे कि यही बीजेपी के लोगों ने मेरा मूर्ति तोड़ दिया, पापा का और स्वर्गीय Ramvilas Paswan जी का और बाबा साहब अंबेडकर का। और एक नेता के नाम कर कोस रहे थे कि बीजेपी के एक नेता का मैं नाम बताऊंगा। चिराग जी 2 साल हो गए स्वर्गीय Ramvilas Paswan जी का इंतकाल हुए, आज तक नाम बताया इन्होंने? बीजेपी का नाम खोला। इसका मतलब होता है कि स्वर्गीय Ramvilas Paswan का जो बंगला था 12 जनपद, उसमें 15 से 20 सीसीटीवी कैमरा होंगे। जब चिराग आरोप लगा रहे हैं बीजेपी के नेताओं पर, तो चिराग सीसीटीवी फुटेज दिखावे कि तोड़ा किसने। chirag paswan ने खुद तोड़ा मेरा दावा है कि chirag paswan ने मूर्ति को खुद तोड़ा है। और वो किस लिए तोड़ा है? वो तोड़ा था कि जो उपचुनाव यहाँ बिहार में जो आम चुनाव हो रहे थे, इमोशनल ब्लैकमेलिंग करने के लिए बिहार की जनता को।
मतलब आप आरोप लगा रहे हैं कि वो खुद ये किए थे।
मेरा आरोप एकदम 110% सही है, या नहीं तो बीजेपी सीबीआई से जांच करावे स्वर्गीय Ramvilas Paswan का मूर्ति किसने तोड़ा। मैं इसलिए आरोप लगा रहा हूँ, सीसीटीवी कैमरा आप दिखाओ, बिहार की पब्लिक को दिखाओ, कैमरा तो है ये है ना। मैं पूछना चाहता हूँ कि यदि बाहर गेट के बाहर Ramvilas Paswan जी की मूर्ति फेंकी हुई थी, बाबा साहब का अंबेडकर का मूर्ति फेंका हुआ था, chirag paswan का मूर्ति क्यों नहीं फेंका हुआ था? इसी से अंदाज लगा लीजिए ना, जब कोई फेंकता तो chirag paswan का कीमती जो घड़ी है वो घड़ी सुरक्षित चला गया, अब मूर्तियाँ फेंका गया। ये बिहार की जनता को इमोशनल ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं।
अच्छा, आप लोगों को नहीं पूछा गया था वहां पर जाने के लिए हाजीपुर में?
कहाँ? अब तो चिराग ना बताएं, चिराग ना बताएंगे भाई, चिराग क्यों नहीं पूछे?
आप थे ना, आपकी पत्नी थी, पूछे थे या आप स्थापना दिवस मनाने के लिए यहाँ आरजेडी में रुक गए थे?
ना ना, स्थापना दिवस भी था, उस दिन मेरा पार्टी का प्रकोष्ठ का हमारा सभी पदाधिकारियों की बैठक थी, लेकिन बहन को तो पूछना चाहिए।
अच्छा, बहन को भी नहीं पूछा।
बहन कहाँ गई? पूछा ही नहीं। ये झूठ मूठ हमारे यहाँ आके घरेलू आंसू बहाते हैं। जिस दिन इनका घर टूटा था, इनके परिजन, जिस दिन इनकी पार्टी टूटी थी, उस दिन हमारे यहाँ भोकार पर पर के 10 बार पैर छू रहा था, दीदी बहन दीदी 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 कह रहा था। हाँ, उस दिन बुरा दिन में sadhu paswan राष्ट्रीय जनता दल में होते हुए भी मैंने चिराग का साथ दिया था। और मैं सैल्यूट मारता हूं परम आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी को और राष्ट्रीय जनता दल के तमाम कार्यकर्ताओं को मैं सलाम करता हूं कि उन्होंने बुरा दिन में जिस दिन स्वर्गीय Ramvilas Paswan हार गए थे हाजीपुर से चुनाव, तभी आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी ने उन्हें राज्यसभा भेजने का काम किया। क्या आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के पास आदमी की कमी थी? क्या एमपी एमएलए नहीं थे राज्यसभा जाने को? लेकिन स्वर्गीय Ramvilas Paswan जी का जो विचारधारा है, हाँ, वो आदरणीय लालू जी को मैं सैल्यूट मारता हूं कि आज उन्हें राज्यसभा भेजने का काम किया।
अच्छा, एक बात बताइए, अब chirag paswan के यहाँ नित्यानंद राय कल पहुँचे थे और उसके बाद फिर जिस तरह की बातें हो रही है कि भाई गठबंधन अब उन लोगों का होगा, बीजेपी में वो जाएंगे।
और तो बीजेपी में जाएं, अपने पिता का अपमान सहकर हाँ, मुझे तो ऐसा कपूत बेटा नजरे नहीं आया है। हमारे पिता का यदि अपमान कोई पार्टी या किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा कोई करता तो sadhu paswan लंगोटा पहन कर फरियाद लेता, लेकिन chirag paswan हाथ में चूड़ी पहन लो कि अपने पिता का अपमान का बदला आपने नहीं लिया। लेकिन sadhu paswan अभी जिंदा है। sadhu paswan ramvilas paswan का अपमान का बदला भारतीय जनता पार्टी से बाबा साहब अंबेडकर ने एक वोट देने का अधिकार हम बहुजनों को दिया है। मैं निश्चित तौर पर आम चुनाव में मैं खड़ा होकर मैं लूंगा स्वर्गीय ramvilas paswan और बाबा साहब अंबेडकर का अपमान का बदला sadhu paswan लेगा, भले चिराग ले या नहीं ले।
मतलब चिराग वहाँ बीजेपी में और आप यहाँ आरजेडी में, उनके विपक्ष में आप खड़ा होकर उनके वोटों को काट कर बदला लीजिएगा।
chirag paswan जी की विचारधारा अलग है। ये नागपुरिया संविधान पर चल रहे हैं। ये बाबा साहब अंबेडकर की इन्हें चिंता नहीं, ये इनकी चिंता है कि हम मंत्री कैसे बने। ये व्यक्तिगत स्वार्थ के चलते ये दुश्मनों से भी हाथ मिला लेंगे, लेकिन sadhu paswan बाबा साहब अंबेडकर के संविधान के साथ है।
वही मेरा कहना है कि मतलब आप वोट काटिएगा ना।
तो chirag paswan का औकात हम देखला न दिए मोकामा में, राजनीतिक औकात देखला न दिए। sadhu paswan को कोई कम नहीं आके, sadhu पासवान को कोई कम नहीं आके।
हाजीपुर और जमुई की भी वो बात कर रहा है, बातें उनकी माँ को भी खड़ा करने की हो रही है,
अब खड़ा हो जाए नहीं, नहीं, यदि हमारी नई वाली सास नहीं मानेंगी है ना, तो वो अपने बड़ी माँ को खड़ा करके देखे ना चिराग।
लेकिन मान नहीं रही है।
हाँ, नहीं खड़ा करेगा तो sadhu paswan तो जिंदा है ये है ना।
तो आप तो बीजेपी की तरफ से नहीं ना खड़ा होइएगा।
अरे भैया, मैं महागठबंधन के नेताओं से मैं अपील करूंगा कि यदि आपको खड़ा करना है तो स्वर्गीय ramvilas paswan के पहली धर्मपत्नी को आप खड़ा करके देखिए हाजीपुर से, यदि उनकी माँ लड़ेगी तब, और यदि चिराग लड़ेंगे तो हमारी बेटी, हमारी जो पत्नी है आशा पासवान, वो ताल ठोक के चुनाव लड़ेगी यदि महागठबंधन के शीर्ष नेता यदि चाहेंगे तब।
कहाँ से? हाजी। तो देखिए, sadhu paswan हमारे साथ जुड़े हुए थे और जैसा कि वो ताल ठोक के कह रहे हैं कि अगर हाजीपुर में chirag paswan की मां अगर वहां से खड़ी होती हैं तो वहां से कह रहे हैं कि भाई हम अपील करेंगे महागठबंधन के तरफ से कि वहां से ramvilas paswan की पहली पत्नी को वहां से खड़ा किया जाए, और अगर हाजीपुर में chirag paswan खड़ा होते हैं तो sadhu paswan की पत्नी वहां से खड़ा होंगी। इस तरह के अपील किया जाएगा। चलिए अभी के लिए इतना ही, बने रहे आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।